हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। मनोज वाजपेयी की वेब सीरीज फैमिली मैन कुछ समय पहले Amazon prime videos पर आई थी। ये सीरीज जब से Amazon prime पर सामने आई है तब से चर्चे में बनी हुई थी। इसके अलावा इसे one of the best series माना जाता है हिंदी में। इस वेब सीरीज में हमें मनोज बाजपेयी नजर आए थे और उनकी एक्टिंग की काफी तारीफ हुई थी इस वेब सीरीज में। दर्शकों को एक्टिंग के साथ इस वेब सीरीज की स्टोरी लाइन भी काफी इंटरेस्टिंग लगी थी। जब से the family man Amazon Prime पर सामने आई है तब से इस सीरीज के सीजन टू के लिए बात चल रही थी। वेल, बता दें कि काफी टाइम से ऐसा कहा जा रहा था कि इसका सीजन टू जल्द आने वाला है, लेकिन कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन इस पर नहीं आ पा रही थी। अब फाइनली इस पर एक ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुकी है। सीजन टू का पोस्टर आउट हो चुका है और साथ ही में रिलीज डेट भी आउट हो चुका है। बता दें कि the family man season two बारह फरवरी को रिलीज होने जा रही है अमेजॉन प्राइम पर। अगर हम बी टाउन के मोस्ट एक्सपेंसिव एक्टर्स की बात करें तो इस एक्टर्स की लिस्ट में akshay kumar का नाम सबसे पहले सामने आता है। akshay kumar एक ऐसे एक्टर हैं जो बैक टू बैक फिल्में शूट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बैक टू बैक हिट्स देते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। तभी उनकी डिमांड जो है वो बढ़ती ही जा रही है और उनका स्केड्यूल बिल्कुल बिजी है और वो बिल्कुल पैक्ड हो चुके हैं। डिमांड इतने ज़्यादा बढ़ने के साथ साथ akshay kumar अपनी जो फीस है फिल्मों के लिए वो भी बढ़ा रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा था कि वैसे तो akshay kumar पर फिल्म अराउंड 117 करोड़ चार्ज करते हैं, लेकिन क्योंकि अब उनकी डिमांड जो है वो बढ़ती ही जा रही है तो एक बार फिर उन्होंने अपनी जो फीस है वो हाई कर दी है और अब akshay kumar पर फिल्म चार्ज करेंगे 135 करोड़। आए दिन बॉलीवुड एक्टर्स अपने डेब्यू देते हुए नजर आ रहे हैं ओटीटी और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। इसी के चलते इन दिनों कई सारे बॉलीवुड एक्टर्स की अनाउंसमेंट हो रही है कि वो फाइनली ओटीटी प्लेटफॉर्म पर डेब्यू देने जा रहे हैं। इसी के चलते बॉलीवुड एक्टर शाहिद कपूर की डेब्यू की बात कुछ समय से चल रही है ओटीटी प्लेटफॉर्म पर। ऐसा बताया जा रहा है कि राज और डीके एक वेब सीरीज बनाने जा रहे हैं अमेजॉन प्राइम के लिए, जिसमें स्टार करेंगे none other than Shahid Kapoor. इस वेब सीरीज में केवल शाहिद कपूर ही नहीं बल्कि मालविका मोहनन भी नजर आएंगी और साथ ही में विजय सेतुपति भी नजर आएंगे। इस वेब सीरीज का टाइटल भी सामने आ चुका है। बता दें कि शाहिद कपूर की डेब्यू वेब सीरीज का टाइटल होगा गवार। कहा जा रहा है कि मेकर्स दो सीजन एक साथ शूट करने को बिल्कुल रेडी हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस Alia Bhatt की अपकमिंग फिल्म गंगूबाई काफी ज्यादा चर्चे में बनी हुई है और साथ ही में काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी में पड़ गई है जब से वो लीगल ट्रबल में पड़ी है। इसके अलावा गंगूबाई के चलते आए दिन अपडेट सामने आते रहते हैं जो बड़े तेजी से इंटरनेट पर वायरल हो जाती हैं।
बॉलीवुड में इन दिनों अगर किसी मूवी में कोई स्पेशल डांस नंबर ना हो तो वो मूवी बिल्कुल इनकम्प्लीट लगती है। इसी के चलते आलिया भट्ट की फिल्म गंगूबाई में भी एक स्पेशल डांस नंबर होने जा रहा है, लेकिन इस स्पेशल डांस नंबर में आलिया भट्ट नहीं होंगी बल्कि कोई और एक्ट्रेस नजर आएंगी स्पेशल डांस नंबर में, और वो है बॉलीवुड एक्ट्रेस हुमा कुरैशी। जी हाँ, बॉलीवुड एक्ट्रेस हुमा कुरैशी इस फिल्म में एक स्पेशल आइटम सॉन्ग करती हुई नजर आएंगी। बिग बॉस 13 फेम और पंजाबी सिंगर हिमांशी खुराना और बिग बॉस के first runner up Asim Riaz दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। बिग बॉस जब से सामने आया था दोनों की लव स्टोरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल होती जा रही थी। बिग बॉस के घर से निकलने के बाद दोनों ने कई सारे सॉन्ग्स किए जो यूट्यूब पर सुपर डुपर हिट हुए। दोनों की जोड़ी को पब्लिक काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है। बता दें हाल ही में हिमांशी खुराना को एयरपोर्ट पर स्पॉट किया गया था, जहां वो पैपराजी को देखकर काफी ज्यादा शॉक्ड हो गई थी क्योंकि उनका वेट कर रहे थे आसिम रियाज कार में और आसिम रियाज ने मास्क पहना हुआ था ताकि कोई उनको पहचान ना पाए, लेकिन पैपराजी की नजर से बच नहीं पाए। जब हिमांशी खुराना एयरपोर्ट से निकल रही थी और जैसे ही उन्होंने पैपराजी को देखा वो काफी ज्यादा शॉक्ड हो गई थी। रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की जोड़ी बॉलीवुड का it couple माना जाता है। इस न्यू ईयर हॉलिडे के लिए दोनों ने काफी कुछ प्लान किया है। बता दें रणबीर कपूर, आलिया भट्ट और साथ ही में रणबीर कपूर की फैमिली रवाना हो चुकी है जयपुर के लिए। जी हाँ, रणबीर और आलिया प्राइवेट प्लेन के थ्रू जयपुर के लिए रवाना होते हुए नजर आए। जब से ये न्यूज आउट हुई है कि रणबीर और आलिया जयपुर के लिए निकल चुके हैं न्यू ईयर्स के लिए, तब से ऐसे भी रूमर्स आ रहे हैं कि वो सिर्फ न्यू ईयर्स के लिए नहीं निकले हैं बल्कि जयपुर में उनकी इंगेजमेंट भी होने जा रही है, लेकिन अब तक इसकी कोई कंफर्मेशन निकलकर सामने नहीं आई है। फैंस चाहते हैं कि आलिया भट्ट और रणबीर कपूर जल्द इसकी कंफर्मेशन दे अगर ये सच है तो। वेल, ऐसे रूमर्स इसलिए भी सामने आ रहे हैं क्योंकि हाल ही में एक इंटरव्यू में रणबीर कपूर ने ऐसा कहा था कि वो जल्द शादी करने वाले हैं। हॉलिडे सीजन शुरू हो चुका है, न्यू ईयर्स जल्द ही आने वाला है और इस न्यू ईयर के सेलिब्रेशन के लिए बी टाउन सेलिब्रिटीज बिल्कुल गियर्ड अप है। इसी के चलते बॉलीवुड सेलिब्रिटीज अलग-अलग हॉलिडे डेस्टिनेशंस पे जाकर अपना न्यू ईयर सेलिब्रेट करने का प्लान कर रहे हैं। ऐसे कई सारे सेलिब्रिटीज हैं जो रवाना भी हो चुके हैं अपने न्यू ईयर सेलिब्रेशन के लिए। उनमें से ऐसे कुछ सेलिब्रिटीज हैं दीपिका पादुकोण और उनके हस्बैंड रणवीर सिंह। दोनों को एयरपोर्ट पर स्पॉट किया गया हॉलिडेज के लिए रवाना होते हुए। दोनों को कोट और पैंट में देखा गया और दोनों काफी फॉर्मल और एलिगेंट कपल नजर आ रहे थे। दोनों का जो कोट का कलर था वो सिमिलर था। दोनों को ट्विनिंग करते हुए देखा गया एयरपोर्ट लुक में।
प्रभास की one of the most awaited film मानी जाती है पूजा हेगड़े के साथ उनकी फिल्म राधे श्याम। अभी प्रभास इस फिल्म की शूटिंग में बिजी चल रहे हैं पूजा हेगड़े के साथ। कुछ समय पहले राधे श्याम का पोस्टर भी आया था जिसमें हमने पूजा हेगड़े और प्रभास को देखा था। दोनों बड़े रोमांटिकली पोस्ट करते हुए नजर आए इस पोस्टर के लिए, जो सोशल मीडिया पर भी खूब वायरल हुआ। जब से इस फिल्म की अनाउंसमेंट हुई है तब से ये फिल्म चर्चे में बना हुआ है। आए दिन इस फिल्म को लेकर कोई ना कोई अपडेट सामने आता रहता है। इसी के चलते इस फिल्म से एक और अपडेट सामने आया है। ऐसा बताया जा रहा है कि 13 जनवरी को इस फिल्म से टीजर आउट होने वाला है। ये न्यूज़ सुनकर सारे फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड है क्योंकि वो प्रभास और पूजा हेगड़े की जोड़ी एक साथ देखने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। सलमान खान की upcoming film Radhe your most wanted Bhai की शूटिंग कुछ समय पहले सलमान खान ने अपनी पूरी टीम के साथ कंप्लीट की थी। इस फिल्म में सलमान खान के साथ साथ बॉलीवुड एक्ट्रेस दिशा पाटनी भी नजर आएंगी सलमान खान के ऑपोजिट। इसके अलावा जैकी श्रॉफ भी इस फिल्म में नजर आने वाले हैं। बता दें कि इस फिल्म में सलमान तो कॉप का रोल प्ले कर ही रहे हैं, लेकिन जैकी श्रॉफ भी इस फिल्म में कॉप का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे। वो एक क्वर्की कॉप का रोल प्ले करते हुए दिखाई देंगे इस फिल्म में। ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि सलमान खान और जैकी श्रॉफ एक दूसरे के साथ काम करेंगे या फिर एक दूसरे के अगेंस्ट इस फिल्म में। बॉलीवुड के पार्टी एनिमल्स की बात करें तो सबसे पहले इस लिस्ट में नाम आता है मलाइका अरोड़ा का। मलाइका अरोड़ा ऐसी बी टाउन सेलिब्रिटी है जिनको कोई वजह नहीं चाहिए पार्टी करने के लिए और हर A list B town party में मलाइका अरोड़ा नजर आती हैं। एक बात तो तय है कि एक्सरसाइज और योगा करने के साथ साथ मलाइका अरोड़ा को पार्टी और वेकेशन करना भी बहुत पसंद है और ऐसा तो हो नहीं सकता कि न्यू ईयर्स के मौके पर मलाइका अरोड़ा कोई पार्टी ना करे। बता दें कि मलाइका अरोड़ा ने पूरी न्यू ईयर्स की पार्टी प्लान कर ली है। वो अपना न्यू ईयर्स गोवा में सेलिब्रेट करने जा रही हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि मलाइका अरोड़ा के साथ साथ उनके बॉयफ्रेंड अर्जुन कपूर भी गोवा में उनके साथ न्यू ईयर सेलिब्रेट करेंगे। कुछ समय पहले मलाइका अरोड़ा और अर्जुन कपूर दोनों ही कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए थे, लेकिन अब कोरोना वायरस के बाद दोनों ही पार्टी मोड में जा चुके हैं।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.